हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी army agniveer के लिए स्पेशल क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम जीके और साइंस के mix top 30 very very important question discuss करने वाले हैं। आज की जो क्लास का लेवल है वो थोड़ा सा हाई रहने वाला है, यानी कि इसके अंदर हम इजी लेवल, मीडियम लेवल और थोड़ा सा हार्ड लेवल भी डिस्कस करने वाले हैं। सभी को अपना टेस्ट कंप्लीट लगाना है जिनका भी आने वाला अग्निवीर का एग्ज़ाम है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं आज 20 क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, इस प्रश्न का आंसर करिए। महाबलीपुरम की स्थापना किसने की थी? Very very important. ऑप्शन है पल्लव वंश, पांड्य वंश, चोल वंश या फिर चालुक्य वंश। Who founded Mahabalipuram? तो देखिए, पल्लव वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने महाबलीपुरम की स्थापना की थी। जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, धमेक स्तूप निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? Bodhgaya, Sarnath, Sanchi, Kaushambi. Dhamek Stupa is at which of the following place? Answer match करिएगा। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है सारनाथ, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? Very very important. Static GK से हमारा ये वाला क्वेश्चन है। Where is the famous Brihadeshwara temple located? Tamil Nadu, Assam, Bihar, Himachal Pradesh. प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर तमिलनाडु के तंजावुर में स्थित है। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, अकबर द्वारा बनवाए उपासना भवन का नाम क्या था? What was the name of the worship building built by Akbar? अब इसके सारे के सारे ऑप्शन हिंदी में हैं तो ऑप्शन बोले जाएंगे दीवाने खास, दीवाने आम, इबादत खाना, बुलंद दरवाज़ा। अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन का नाम क्या था? इबादत खाना। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है जी। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, संगोली की संधि अंग्रेजों और किसके बीच हुई थी? Between whom was the treaty of Sugauli signed between the British?
तो देखिए, संगोली की संधि अंग्रेजों और नेपाल के राजशाही गोरखा के बीच में हुई थी। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है। देखिए, नेपाल के राजशाही गोरखास और अंग्रेजों के बीच में हुई थी। तो अगर आपसे ऑप्शन में सिर्फ और सिर्फ गोरखा भी दे दे तो आपको ये आंसर करना है। क्लियर है सभी को? क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? W C Banerjee, Surendranath Banerjee, Badruddin Tyabji, Zakir Hussain. Answer करिएगा, क्या आंसर करेंगे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी W C Banerjee. Option A correct answer है, Vyomesh Chandra Banerjee. Question number seven देखिएगा जी सामने स्क्रीन पर, पंचशील के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? लीजिए, क्वेश्चन आपका थोड़ा सा मीडियम लेवल का है। अब देखिएगा कि आप इन तीस प्रश्नों में कितने क्वेश्चन करेक्ट कर पाते हैं। ऑप्शन है महात्मा गांधी, भगवान बुद्ध, पंडित जवाहरलाल नेहरू, स्वामी दयानंद सरस्वती। पंचशील के सिद्धांतों का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। चलिए क्वेश्चन नंबर एट, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू किस त्योहार का एक हिस्सा है? Jallikattu is a part of which festival in Tamil Nadu? Pongal, Onam, Hampi, Gangaur. देखिए, अगर आपको इस प्रश्न का आंसर नहीं भी पता तो भी आपको ये पता होगा कि जो इन ऑप्शन में पोंगल ही ऐसा ऑप्शन है जो कि तमिलनाडु का त्यौहार है। तो जल्लीकट्टू जो है यह पोंगल का एक हिस्सा है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, साइलेंट वैली स्थित है Assam, Kerala, Bengaluru, Andhra Pradesh. Silent Valley is located in. Option B जिन्होंने आंसर दिया है केरल, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने, खजुराहो समूह के प्रसिद्ध स्मारक किस राज्य में है? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Maharashtra. In which state are the famous monuments of the Khajuraho group?
जो भी यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं मध्य प्रदेश, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपके सामने, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन बोले जाएंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, Sardar Vallabh Bhai Patel, Jawaharlal Nehru, Gulzari Lal Nanda. Who was the first deputy prime minister of India? Option B correct answer रहेगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री थे। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत का योजना आयोग किस वर्ष स्थापित हुआ था? In which year the Planning Commission of India was established? 15 March 1950 को प्लानिंग कमीशन की स्थापना हुई थी। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह, संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य को ग्राम पंचायत स्थापित करने का आदेश देता है? Which article of the constitution mandates the state to establish Gram Panchayat? यानी कि यूं कहें कि ग्राम पंचायतों का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 40, ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। अच्छा, इसके साथ साथ अनुच्छेद 32 भी बहुत इंपॉर्टेंट है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों के अधिकार का वर्णन अनुच्छेद 32 में किया गया है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 14, पृथ्वी किस तरह से सबसे दूर वातावरणीय परत को क्या कहते हैं? पृथ्वी की सतह से, टाइपिंग मिस्टेक है, पृथ्वी की सतह से सबसे दूर वातावरणीय परत को क्या कहते हैं? तो ये बोला जाता है एक्सोस्फीयर, यानी कि बहिर्मंडल। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, नगुल ट्रम्प किस देश की मुद्रा है? जल्दी से आंसर करिए। लाओस, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। नगुल ट्रम्प किस देश की मुद्रा है? देखिए नगुल ट्रम्प की बात करेंगे तो ये भूटान की करेंसी है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। बांग्लादेश की करेंसी आप सभी को पता है ना, बांग्लादेश की करेंसी है टका। 16 नंबर क्वेश्चन देखिए, पंचशीर घाटी कहाँ स्थित है? Where is Panjshir valley situated? Lebanon, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan. देखिए बात करेंगे हम पंचशीर घाटी की, तो यह आपकी अफगानिस्तान में स्थित है। ऑप्शन डी आपका परफेक्ट आंसर है जी।
सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, मेटूर बांध किस राज्य में अवस्थित है? Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Maharashtra. In which state is the Mettur dam located? Mettur बांध आपका कावेरी नदी पर स्थित है। सबसे पहला प्रश्न ये बनता है, कौन सी नदी पर है? कावेरी नदी पर। और ये कहाँ पे है? तो तमिलनाडु में है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है जी। अठारह नंबर देखिए, अठारह नंबर क्वेश्चन है, कुम्हारिया नामक प्रस्तावित न्यूक्लियर पावर प्लांट किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, पश्चिम बंगाल। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर रहेगा, हरियाणा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना का था? The slogan of Garibi Hatao was the was of which five year plan? अभी तक आप सभी ने हमारे सेशन को लाइक नहीं किया है, लाइक ज़रूर करिएगा। आपका कोई फ्रेंड आर्मी अग्निवीर की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर रहेगा, पांचवीं पंचवर्षीय योजना का नारा था गरीबी हटाओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, खतरे के सिग्नल प्रायः लाल होते हैं क्योंकि लाल प्रकाश, आगे हमारे जितने भी ऑप्शन ये हिंदी में हैं, क्योंकि लाल प्रकाश सबसे कम चमकता है, सबसे कम विचलन होता है, इसका वेग न्यूनतम होता है या तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। देखिए सिग्नल प्रायः लाल होते हैं क्योंकि लाल रंग का जो प्रकाश है वह सबसे कम विचलन करता है, दूर से भी आसानी से दिखाई दे देता है। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी करेक्ट आंसर है जी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है जी आपके सामने, जल सतह पर तेल की पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? परावर्तन के कारण, व्यतिकरण के कारण, विवर्तन के कारण, ध्रुवीकरण के कारण। जल सतह पर तेल की परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? तो व्यतिकरण के कारण। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बाईस, ओजोन ऑक्सीजन का एक डैश है। अपरूप, समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक।
देखिए ओजोन का सूत्र भी आपसे पूछ सकता है, तो ओ थ्री ध्यान रखिएगा। और ओजोन जो है यह ऑक्सीजन का एक अपरूप है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। इसके अलावा समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक आपको पता होना चाहिए कि वह पदार्थ जिनकी परमाणु संख्या समान हो, जिनकी परमाणु संख्या समान हो, वो द्रव्यमान भिन्न हो, समस्थानिक कहलाते हैं। वह पदार्थ जिनका परमाणु भार समान हो वह समभारिक कहलाते हैं। और वह पदार्थ जिनका न्यूट्रॉन संख्या सेम हो उसे समन्यूट्रॉनिक कहते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक भारी है? लोहा, चांदी, nickel, osmium. Which of the following metal is heaviest? Option यहाँ पे आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा, ऑस्मियम सबसे भारी धातु है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न का कारण जीवाणु नहीं है। Bacteria not is the causes of the following. Tetanus, कुष्ठ रोग, रेबीज, प्लेग। किसका कारण जीवाणु नहीं है? ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर रहेगा, रेबीज। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न देखिएगा, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? Which is the longest cell in the human body? तंत्रिका कोशिका, मांसपेशी कोशिका, यकृत कोशिका, माइकोप्लाज्मा कोशिका। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका कोशिका। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? Ornithology, ornithology, odontology, phenology. What is the scientific study of birds called? Answer match करिएगा। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है ऑर्निथोलॉजी, उन सभी का आंसर करेक्ट है। 27 नंबर क्वेश्चन, ईमेल का जनक किसे माना जाता है? Who is considered the father of email? Bill Gates, Ray Tomlinson, Sabeer Bhatia, Charles Babbage.
ईमेल का आविष्कार किया था रे टॉमलिंसन ने। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 28 है सामने, महात्मा गांधी और बाबा साहेब अंबेडकर के बीच पुणे संधि कब की गई? When was the Pune Pune Pact signed between Mahatma Gandhi and Baba Saheb Ambedkar? जो भी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं 1932, उन सभी का आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 29 आज का सेकंड लास्ट, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? Babur, Akbar, Humayun, Gulbadan Begum. Who built Humayun's tomb in Delhi? बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी गुलबदन बेगम। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? और यह क्या थी? हुमायूं की सिस्टर थी, ये भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क का ऐड किया है, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। चरक किसके दरबार में प्रसिद्ध चिकित्सक थे? Charak was the famous physician in whose court? जो भी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं कनिष्क, उन सभी का आंसर करेक्ट है। तो दोस्तों ये थे आपके जीके और साइंस के top thirty very very important question. बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा और इन तीस प्रश्नों में आपने कितने क्वेश्चन करेक्ट किए हैं। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ का निवासी था? वेनिस, जिनेवा, स्पेन, पुर्तगाल। चलिए सभी को टेस्ट कंप्लीट लगाना है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमारा पढ़ाया हुआ कैसा लगता है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।